नमस्कार। ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में रोजगार पैदा करने के लिए भारत सरकार ने Pradhanmantri Rozgar Srijan Karyakram योजना की शुरुआत की कि किस तरह से बेरोजगार युवा अपना व्यवसाय शुरू करें। तो Pradhanmantri Rozgar Srijan Karyakram योजना है क्या, इसके क्या उद्देश्य हैं और किस तरह से इसका आप लाभ उठा सकते हैं, इन तमाम बिंदुओं पर विस्तार से जानकारी देने के लिए आज हमारे साथ हैं जनपद वाराणसी उद्योग विभाग के उपायुक्त मोहन कुमार शर्मा। शर्मा जी, आपका स्टूडियो में बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
भारत सरकार बेरोजगार युवाओं को रोजगार स्थापित करने के लिए Pradhanmantri Rozgar Srijan Karyakram चला रही है, तो ये योजना है क्या, उसके क्या उद्देश्य हैं?
सबसे बड़ी बात है कि पीएमईजीपी योजना भारत सरकार द्वारा 2008 में जो है शुरू की गई थी। ग्रामीण और शहरी क्षेत्र में जो बेरोजगार युवा थे उनको अपने खुद ही पैरों पे खड़ा होने के लिए सरकार के द्वारा यह योजना शुरू की गई थी। इसमें सरकार के द्वारा जो है सब्सिडी लिंक क्रेडिट दिया जाता है, जिसमें बेरोजगार युवा अपना खुद का व्यवसाय शुरू करता है और उससे जो है लाभ प्राप्त करता है।
तो ये किन किन क्षेत्रों में आप लोग रोजगार स्थापित करने के लिए लोन देते हैं और लोन की सीमा क्या होती है?
इस योजना के अंतर्गत दो सेक्टर हैं। एक है आपका मैन्युफैक्चरिंग, जो विनिर्माण इकाई होती है, उसके लिए हम लोग बैंक के माध्यम से 50 लाख रुपए तक का जो है लोन हम लोग बैंकों के माध्यम से युवाओं को उपलब्ध कराते हैं। और दूसरा है sector service sector. Service sector में हम इसमें 20 लाख रुपए तक का लोन उपलब्ध कराते हैं और युवाओं को जो है इसमें छूट दिलाते हैं। व्यवसाय में भी जो है इसमें शामिल किया गया है इस वित्तीय वर्ष से, और उसमें भी जो है बीस लाख और पचास लाख रुपए तक का लोन उनको उपलब्ध करा करके सब्सिडी दी जाती है।
नहीं, जैसे आपने सेवा क्षेत्र की बात की, तो सेवा क्षेत्र में कौन-कौन से ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ की हमारे जो बेरोजगार युवा हैं वो अपना उद्योग स्थापित कर सकें?
सेवा क्षेत्र में जैसे आपके कंप्यूटर रिपेयरिंग हुआ या रिपेयरिंग का कोई भी काम हुआ, नाई की दुकान हुई, ब्यूटी पार्लर हुआ, टेलरिंग हुई, इसके अलावा रेस्टोरेंट हुआ, इस तरह के तमाम जितने ऐसे एक्टिविटी हैं जिसमें सेवा देने का काम किया जाता है उनको इसमें शामिल किया गया है। और
अच्छा, इस रोजगार सृजन कार्यक्रम में ये आवेदन की प्रक्रिया क्या होती है, कहाँ पर वो आवेदन करें जो भी हमारे लाभार्थी हैं, और उनके चयन की प्रक्रिया क्या होती है?
जी जी जी। आवेदन करने के लिए जो है ये भारत सरकार की वेबसाइट है W W dot K V I C online G O V dot in पे जा कर के बेरोज़गार लोग उस पर ऑनलाइन आवेदन करते हैं। ऑनलाइन आवेदन करने के बाद वो पोर्टल पे जो है हमारे शो करने लगता है। फिर हमारे कार्यालय में इसको जो है स्क्रूटनिंग की जाती है। स्क्रूटनिंग करने के बाद पहले प्रक्रिया थी इसमें कि डीएलटीएफसी में रख करके इसको पास कराया जाता था, लेकिन इधर सरलीकरण सरकार ने किया है। केवल स्क्रूटनिंग करने के बाद जिनके डॉक्यूमेंट सही हैं उनके आवेदन को डायरेक्ट हम लोग बैंक को प्रेषित कर देते हैं। बैंक के माध्यम से स्थलीय निरीक्षण किया जाता है, उनके जो आरबीआई के नॉर्म्स हैं उस नॉर्म के अनुसार उसकी जांच पड़ताल करने के बाद स्वीकृति बैंक करता है। स्वीकृति बैंक करने के बाद फिर उनकी 10 दिन की ईडीपी की ट्रेनिंग होती है। ईडीपी ट्रेनिंग करने के बाद उनको पैसा जो है बैंक रिलीज करता है और वो अपना इकाई स्थापित करते हैं और इस तरह से जो है इसमें लाभ प्राप्त करते हैं।
तो ये किन किन दस्तावेजों की ज़रूरत होती है अगर वो लोन अप्लाई करते हैं ऑनलाइन, और ऑफलाइन भी व्यवस्था है कि केवल ऑनलाइन ही है?
केवल ऑनलाइन है, ऑफलाइन की कोई व्यवस्था।
तो किन किन दस्तावेजों की ज़रूरत होती है?
इसमें जो है दस्तावेज में उनको आधार कार्ड की ज़रूरत पड़ती है, आधार से लिंक होता है। एक आधार कार्ड पे एक आवेदन किया जा सकता है, दोबारा वो नहीं कर सकते हैं। दूसरा फ़ोटो की ज़रूरत पड़ती है। इसके अलावा उनका ईमेल आईडी होना चाहिए, मोबाइल नंबर होना चाहिए, जाति प्रमाण पत्र अगर रिजर्व कैटेगरी के हैं तो जाति प्रमाण पत्र होना चाहिए। इसके अलावा एक प्रोजेक्ट रिपोर्ट की ज़रूरत पड़ती है जिसमें पूरा डिटेल रहता है कि वो क्या-क्या काम करेंगे, कितना उनको कौन सी मशीनें लेनी हैं, उससे क्या उनको फ़ायदा होगा, वो पूरा डिटेल रहता है।
हम्म।
सीए का हो या खुद व्यक्ति अपना बना करके सबमिट करता है। मेन मेन ये डॉक्यूमेंट्स होते हैं और इनको सबमिट करने के बाद वो हमारे पोर्टल पे शो करने लगता है। फिर उसकी हम लोग जो है भौतिक सत्यापन करते हैं या वेरिफिकेशन करते हैं। वेरिफिकेशन करने के बाद आगे के उसको प्रोसीड करते हैं।
नहीं, लाभार्थियों, शर्मा जी, लाभार्थियों का चयन जो प्रक्रिया है वो आप किस तरह से करते हैं और उनकी क्या योग्यता होनी चाहिए, जैसे और किस कैटेगरी के लोग जो है इस लोन के लिए पात्र हैं?
जैसा कि आपने कैटेगरी की बात की तो कैटेगरी के लिए सभी लोग जो है एलिजिबल हैं, सभी लोग पात्र हैं। इसमें कोई कैटेगरी वाइज नहीं है कि किसी को छांटना है, ऐसा कुछ नहीं है। इसमें जितने लोग, हर वर्ग लोग इसका लाभ ले सकते हैं।
मतलब हर वर्ग के लोग लोन ले सकते हैं।
दूसरा कि इसमें जो पात्रता की बात है तो इसमें पात्रता कोई विशेष नहीं है, 18 साल से कम उम्र का व्यक्ति ना हो। दूसरा, अगर वो 25 लाख से ऊपर का लोन लेना चाहता है तो उसको आठवीं पास होना चाहिए और उससे अगर आठवीं से कम है तो 25 लाख से नीचे का ही उसको लोन मिलेगा। ये दो पात्रताएं हैं, इसके अलावा और कोई बाध्यता या पात्रता नहीं है। बस दो है, उम्र का है जो 18 साल से कम ना होनी चाहिए। अगर वो 25 लाख से ऊपर लोन लेना चाहता है तो उसको कम से कम आठवीं पास होना चाहिए।
और लोन लेने के बाद आप लोग प्रशिक्षण भी उनको देते हैं और उसके अलावा क्या-क्या सुविधा मुहैया कराते हैं जो लाभार्थी हैं?
लोन लेने के बाद व्यक्ति अपना इकाई स्थापित करता है तो उसको मार्केटिंग के लिए हमारे वहाँ योजनाएँ चलती हैं, उसमें हम लोग प्रशिक्षित कराते हैं, जैसे एक्सपोर्ट करने के लिए या मार्केटिंग से लिंक करने के लिए। ये हमारे उद्योग विभाग की तरफ से योजनाएँ हैं जिसमें प्रशिक्षण कार्यक्रम भी चलता है, उस प्रशिक्षण में भी भाग लेते हैं। इसके अलावा जब व्यक्ति का लोन स्वीकृत हो जाता है तो हम 10 दिन का उसको ईडीपी की ट्रेनिंग कराते हैं, जो भारत सरकार की केबीआईसी के माध्यम से चलाया जाता है। उसमें बैंकिंग से लेकर के मार्केटिंग तक की ट्रेनिंग दी जाती है 10 दिन की, कि व्यक्ति कैसे बैंक में अपना जाएगा, लेन देन कैसे करेगा, अपना प्रोडक्ट बना करके कैसे मार्केट पे बेचेगा। आजकल ऑनलाइन प्लेटफार्म की बहुत सारी जो है सुविधाएं आ गई हैं, फ्लिपकार्ट है, अमेजान है, इस पे कैसे लिंक करेगा, ये सारी ट्रेनिंग हम लोगों के द्वारा जो है उनको उपलब्ध कराई जाती है।
तो वो प्रशिक्षण के दौरान उनको कुछ स्टाइपेंड भी देते हैं या वो स्वयं अपना खर्चा वहन करेंगे शर्मा जी?
ये सरकार की तरफ से फ्री ऑफ कास्ट है, स्टाइपेंड हम नहीं देते हैं, लेकिन उनको फ्री ऑफ कास्ट जो है ट्रेनिंग दी जाती है, उनको कोई शुल्क नहीं लगता है। ट्रेनिंग के दौरान उनको खाने और रहने की व्यवस्था रहती है, अगर वो रहना चाहते हैं तो वो अपना रह करके वहाँ पे आवासीय जो है ट्रेनिंग 10 दिन ले सकते हैं।
ये मतलब जिला उद्योग केंद्र वाराणसी पर इस तरह की सुविधा रहती है।
ये के बी आई सी के माध्यम से ट्रेनिंग कराई जाती है, जिला उद्योग केंद्र नहीं कराता है, जो भारत सरकार की नोडल एजेंसी है, खादी ग्रामोद्योग आयोग, उसके माध्यम से ट्रेनिंग कराई जाती है।
शर्मा जी, ये basically credit link subsidy scheme है, तो इसमें सब्सिडी क्या परसेंट तक लाभार्थियों को आप लोग देते हैं?
जी। बहुत अच्छा प्रश्न आपने पूछा है। इसमें जो है सब्सिडी दो तरह से है, एक तो रिजर्व कैटेगरी के लिए है, दूसरा जो है नॉन रिजर्व में है। नॉन रिजर्व में जनरल को रखा गया है, जनरल कैटेगरी में केवल पुरुष को रखा गया है। अगर वो ग्रामीण क्षेत्र में इकाई स्थापित करता है तो उसको टोटल प्रोजेक्ट कास्ट का 15% सब्सिडी मिलती है। और और
जो शहरी है,
हाँ, शहरी शहरी में 15% है और ग्रामीण में 25% है।
पच्चीस परसेंट है।
और रिजर्व कैटेगरी में S C, S T, O B C, विकलांग, दिव्यांग और महिला और इस तरह से जो भी रिजर्व कैटेगरी में आते हैं उनको शहर में 25% है, ग्रामीण क्षेत्र में 35% सब्सिडी दी जाती है। इसमें यहाँ यह भी मैं बताना चाहता हूँ कि सब्सिडी जो है ऑनलाइन आती है और वो बैंक के माध्यम से बैंक के खाते में एफडीआर के रूप में रखी जाती है, जो तीन साल तक जो है वो सब्सिडी होल्ड रहती है। उस सब्सिडी को ना बैंक यूज कर सकता है ना ही कैंडिडेट को मिल सकता है। जब तीन साल तक लगातार इकाई चलती रहेगी, चौथे साल में जाकर के तीन साल जो ही पूरा होगा, चौथे साल में सब्सिडी का लाभ जो है उस व्यक्ति को मिलता है। दूसरी बात, एक चीज़ और मैं यहाँ बताना चाहता हूँ कि उस सब्सिडी पे जो मिलेगी उसको, उस पर ना ही जो है बैंक ब्याज ले सकता है और ना ही उस एफडी पे बैंक जो है ब्याज उनको देगा। नो प्रॉफिट नो लॉस के सिद्धांत पे उसको सरकार के द्वारा उपलब्ध कराया जाता है।
अच्छा, मतलब उनका उसी तरह से सब्सिडी पड़ा रहेगा, उसको मूल जो उनका लोन है उसमें से भी माइनस नहीं करते हैं।
नहीं।
ये शर्मा जी एक सवाल है कि कोलेटरल, मतलब जो लोग लोन लेते हैं Pradhanmantri Rozgar Srijan Karyakram योजना के तहत, तो उनको कोलेटरल की ज़रूरत कितनी पड़ती है और बिना कोलेटरल कितना लोन, कितने लाख तक का लोन मिल सकता है?
जैसा कि पीएमईजीपी के गाइडलाइन में स्पष्ट लिखा हुआ है कि 10 लाख रुपए तक के प्रोजेक्ट पे जो है कोलेट्रल नहीं लेना है और 10 लाख से ऊपर का है तो कोलेट्रल जो है ले सकता है बैंक। इसके लिए जो है सीजीटीएमसी के तहत जो है सिडबी जो है कोलेट्रल का वो करती है, फाइनेंस करती है अपना, और वो गारंटी लेती है कि हम जो है इनका कोलेट्रल अगर डिफ़ॉल्ट होते तो मैं इनका चुकता करूँगा। उसके लिए सिडबी जो है तीन परसेंट अलग से अपनी फ़ीस लेती है।
सिडबी।
सिडबी।
शर्मा जी, अक्सर देखा जाता है कि बैंक जो है लोन देने में आनाकाना करती है या लाभार्थियों को बड़ी परेशानी होती है, तो ऐसे स्थिति में उनकी आप किस तरह से मदद करते हैं या परेशानी होती है तो कहाँ संपर्क करें?
मैं इसमें बताना चाहता हूँ कि इस तरह के समस्याएँ हम लोग भी जो है फेस करते हैं, इस तरह की चीज़ें आती हैं। जिला स्तरीय जो है एक कमेटी है, डीएलआरसी की बैठक होती है हर दूसरे तीसरे महीने पे, वहाँ पे ऐसे प्रकरणों को हम लोग रखते हैं और जिला अधिकारी महोदय की अध्यक्षता में बैठक होती है। वहाँ पे संबंधित बैंक शाखा को बुलाते हैं, उनसे पूछते हैं कि क्या समस्या है, क्या दिक्कत है कि इनके लोन करने में दिक्कत है। जो समस्या होती है उसका समाधान कराते हैं। फिर भी अगर नहीं कोई सॉर्ट आउट होता है तो फिर हम अपने जो है स्टेट लेवल की कमेटी है वहाँ उसको प्रकरण को फॉरवर्ड करा देते हैं।
मतलब इस तरह से आप लोग उनकी मदद करते हैं कि अगर कहीं भी लोन लेने में परेशानी होती है तो आप वो लोग जिला उद्योग केंद्र जो है वाराणसी, वहाँ के अधिकारी से संपर्क करें तो उनका निराकरण हो सकता है।
निसंकोच।
शर्मा जी, अभी भी देखा जाए तो प्रसार प्रचार की काफ़ी कमी रहती है, खास करके जो ग्रामीण युवक हैं उनको पता नहीं रहता है कि इस तरह की योजनाएं जो है भारत सरकार द्वारा संचालित हो रही हैं, तो योजनाओं को अधिक से अधिक लोगों तक लाभ पहुंचे, इस दिशा में आप लोग किस तरह से काम करते हैं?
जहाँ तक प्रचार प्रसार की बात है तो प्रचार प्रसार के लिए जो भी हम लोग योजना का मीडिया के माध्यम से, आप लोगों के सहयोग के माध्यम से हर मंच पे इसको जो है हम लोग प्रदर्शित करते हैं, योजना के बारे में बताते हैं। ब्लॉक लेवल पे या जो भी किसान गोष्ठियाँ होती हैं उस गोष्ठी में हम लोग जाते हैं, वहाँ के लोगों को बताते हैं कि हमारी ये ये योजना चल रही है, इसके ये ये लाभ हैं। तो इस तरह से हम लोग जो है प्रयास कर रहे हैं। आजकल हम लोग एक नया प्रयास ये भी कर रहे हैं कि सोशल मीडिया के माध्यम से भी जो है हम लोग इसका प्रचार प्रसार करा रहे हैं। और
सरकार जो है इसके लिए तैयार है, बैंक भी तैयार है कि हम उनको ऋण देंगे, लोन देंगे, जिससे कि वो अपना रोजगार स्थापित कर सकते हैं। शर्मा जी, आखिरी सवाल आपसे ये है कि जो बेरोजगार युवक हैं खास करके ग्रामीण इलाके में, उनके लिए आप क्या संदेश देना चाहेंगे कि किस तरह से वो इस दिशा के तरफ जो है उन्मुख होकर के मतलब अपना व्यवसाय करें और राष्ट्र की प्रगति में भी भागीदार बने,
मैं आपके चैनल के माध्यम से जनपद के सभी बेरोजगार युवाओं से अपील करूँगा कि आप लोग इस योजना का अधिक से अधिक लाभ लें। अगर किसी भी प्रकार की कोई समस्या हो तो जिला उद्योग केंद्र में आप 10 से 4 बजे के बीच आकर के अपना जो है आकर के योजना के बारे में जानकारी लें। वहाँ हेल्प डेस्क बना हुआ है। ये योजना जिला उद्योग जिला उद्योग केंद्र के अलावा खादी बोर्ड, खादी आयोग से भी चलाया जाता है, वहाँ भी आप संपर्क कर सकते हैं। जिला स्तरीय विकास भवन में कंट्रोल रूम बना हुआ है, आप वहाँ संपर्क कर सकते हैं। तो मैं आप लोगों से अपील करूँगा कि अधिक से अधिक लाभ लें और अधिक से अधिक रोजगार सृजन हो जनपद में।
जिससे कि राष्ट्र का विकास हो, जिला का विकास हो, प्रदेश का विकास हो। और शर्मा जी, आप स्टूडियो में आए और एक महत्वपूर्ण विषय पर हमारे खास करके शहरी और ग्रामीण युवाओं के लिए एक इतनी अच्छी जानकारी दी। जानकारी देने और बातचीत करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद आपको भी।